नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Av box office में एक बार फिर से। दोस्तों आज के दिन हम बात करेंगे छह बड़ी फिल्मों के box office collection के बारे में, जिसमें से हमारी पहली फिल्म रहेगी hit the first case के दो दिनों के box office collection. हमारी दूसरी फिल्म रहेगी शाबाश मिट्टू के भी दो दिनों के box office collection. और दोस्तों आपको बताएंगे Rocketry मूवी के भी life time box office collection. वहीं पर दोस्तों हम बात करेंगे खुदा हाफिज मूवी के अभी तक के आठ दिनों के box office collection के बारे में। और दोस्तों आपको बताएंगे राम पोथिनेनी की बेहतरीन मूवी the warrior के अभी तक के तीन दिनों के box office collection के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे फिल्म JudaaHokeBhi मूवी के दो दिनों के box office collection के बारे में। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। दोस्तों अगर हम सबसे पहले नजर डालें फिल्म Rocketry पे, तो यह फिल्म एक आधारित है रॉकेट साइंटिस्ट के ऊपर, जो कि हमारे भारत की ही कहानी है। ऑडियंस ने मूवी को काफी ज्यादा पसंद करा, यही कारण था कि मूवी को अपने पहले दिन की ओपनिंग एक करोड़ तिहत्तर लाख की देखने के लिए मिली। पर दोस्तों फिल्म ने अपने पहले ही हफ्ते में तेरह करोड़ इक्यावन लाख रुपए कमा लिए थे। और दोस्तों अब फिल्म का life time Indian net collection छब्बीस करोड़ पचास लाख रुपए बताया जा रहा है। वहीं पे फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन पैंतीस करोड़ के आसपास पहुंच चुका है। और दोस्तों जो मूवी का बजट है वो लगभग पच्चीस करोड़ के आसपास बताया जा रहा था। पर दोस्तों विकीपीडिया पे इस मूवी का बजट पहले पंद्रह करोड़, उसके बाद में पच्चीस करोड़ और फिर दोस्तों साठ करोड़ रुपए बताया जा रहा है। यानी कि आप विकीपीडिया के ऊपर भरोसा नहीं करते। पर दोस्तों जहां तक मुझको अंदाजा है कि मूवी का बजट पच्चीस करोड़ रुपए ही है। वहीं पर दोस्तों अगर अब हम नजर डालें हमारी दूसरी बेहतरीन फिल्म पे, तो दोस्तों हमारी दूसरी बेहतरीन फिल्म है शाबाश मिठू। और आप सभी को पता है कि इस मूवी के अंदर आपको Tapsi Pannu जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आएंगे। और यह मूवी एक बायोग्राफिकल मूवी है जिसके अंदर आपको स्पोर्ट्स से रिलेटेड एक काफी सारी चीजें देखने के लिए मिलती है। इस फिल्म को डायरेक्ट करा है श्रीजीत मुखर्जी ने और इस फिल्म को प्रोड्यूस करा है अजित अंधारे ने। अगर हम बात करें तो मूवी का रन टाइम दो घंटे के आसपास है और मूवी को हम सभी के बीच में पंद्रह से सोलह करोड़ के बजट में बनाया गया है। पर दोस्तों अगर हम बड़े फिल्म के कलेक्शन की तरफ, तो दोस्तों आपको एक बात क्लियर कर दें कि मूवी का बज और क्रेज इतना ज़्यादा अच्छा नहीं बना था, जिसके चलते फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली है लगभग अस्सी लाख रुपए की। और दोस्तों यह मूवी अपने दूसरे दिन का प्रेडिक्शन बता रही है लगभग एक करोड़ बीस लाख रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का दो दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन लगभग दो करोड़ रुपए हो चुका है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म Khuda Hafiz chapter 2 की, तो आप सभी को पता है कि यह फिल्म एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर आपको विद्युत जामवाल और शिवलेखा ओबरॉय जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों फिल्म के अंदर पहले उनकी वाइफ को उठा लिया जाता है और उसके बाद में उनकी बच्ची को किडनैप कर लिया जाता है, जिनको वो नहीं बचा पाते। पर दोस्तों आप यकीन नहीं मानेंगे कि मूवी काफी ज्यादा शानदार है और ब्रिलियंट है। इस मूवी का पब्लिक रिव्यू भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बड़े फिल्म के कलेक्शन की तरफ तो फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली एक करोड़ तीस लाख रुपए की। वहीं पर फिल्म ने अपने पहले वीकेंड में छह करोड़ पंद्रह लाख रुपए कमा लिए थे। पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के कलेक्शन की तो Khuda Hafiz chapter 2 को लगे हुए को आठ दिन से ज़्यादा हो चुके हैं और फिल्म का अभी तक का इंडियन नेट कलेक्शन दस करोड़ पिचासी लाख रुपए तक का बताया जा रहा है। अगर दोस्तों आपने फिल्म को देख लिया तो कैसी लगी कमेंट जरूर करिएगा। वहीं पर दोस्तों अगर हम बढ़े हमारी चौथी फिल्म पे तो दोस्तों हमारी चौथी फिल्म है Hit the first case. और दोस्तों ये मूवी एक सस्पेंस क्राइम ड्रामा फिल्म है जिसके अंदर आपको Rajkumar Rao एक पुलिस ऑफिसर के रूप में नजर आते हैं और दोस्तों उनके अपोजिट रहती है सानिया मल्होत्रा जो कि उनकी गर्लफ्रेंड होती है। दोस्तों मूवी की स्टोरी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन और क्रिटिकल है जिसको समझने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा दिमाग की ज़रूरत है और यकीन मानिए कि मूवी को ऑडियंस की तरफ से रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिला। पर दोस्तों अगर हम बात करें कि मूवी को डायरेक्ट किसने करा है तो मूवी को डायरेक्ट करा है शैलेश कौशल ने और मूवी को प्रोड्यूस करा है भूषण कुमार ने। फिल्म का बजट बताया जा रहा है केवल ग्यारह से बारह करोड़ रुपए और फिल्म को हिट होने के लिए कमाना होंगे पंद्रह करोड़ रुपए, सुपर हिट होने के लिए कमाना होंगे बीस करोड़ रुपए और दोस्तों ब्लॉकबस्टर होने के लिए फिल्म को तीस करोड़ का आंकड़ा पार करना होगा, जो कि मुझको लगता है कि ये फिल्म अपने राइट्स बेचकर ही कमा चुकी होगी। जी हाँ दोस्तों, Rajkumar Rao इस मूवी के अंदर आपको मेन लीड में नजर आएंगे और यही कारण है कि इस मूवी के अंदर आपको काफी ज्यादा मजा आता है। दोस्तों फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी एक करोड़ बीस लाख रुपए की और दोस्तों यह फिल्म अपने दूसरे दिन का प्रिडिक्शन बता रही है लगभग दो करोड़ दस लाख रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का दो दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन बताया जा रहा है लगभग तीन करोड़ तीस लाख रुपए का। और दोस्तों यकीन मानिए कि Hit the first case वाकई में काफी बेहतरीन और शानदार मूवी है। वहीं पे दोस्तों अगर हम बात करें काफी बेहतरीन मूवी the warrior की, तो आप सभी को पता है कि वॉरियर मूवी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर मास मसाला एंटरटेनमेंट, राम पोथिनेनी का बेहतरीन एक्शन, कॉमेडी, सस्पेंस और लव स्टोरी। वहीं पे इस फिल्म के अंदर आदि भी आपको एक्शन करते हुए नजर आते हैं। पर दोस्तों बात करें तो इस मूवी के अंदर इन सबके बीच में रहती है कृति शेट्टी और दोस्तों यकीन मानिए कि इनकी एक्टिंग आपका दिल जीत लेगी। एन लिंगेसन स्वामी के डायरेक्शन में बनने वाली the warrior movie जिसको ऑडियंस की तरफ से काफी ज्यादा प्यार देखने के लिए मिला, जिसका बजट पचास करोड़ था। बाकी इस फिल्म का पोस्ट प्रोडक्शन और कास्ट का खर्चा बैठा पांच करोड़ रुपए और फिल्म वर्ल्ड वाइडली पचपन करोड़ रुपए में कंप्लीट हो चुकी थी। पर दोस्तों इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड राइट्स बेच के इस फिल्म ने तिरालीस करोड़ रुपए कमा लिए थे। वहीं पे फिल्म के digital right, satellite right, music right, दोस्तों हिंदी डब्स के राइट्स बेचकर इस फिल्म ने तीस करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया था। यानी कि ये फिल्म ऑलरेडी तिहत्तर करोड़ रुपए कमा चुकी है और फिल्म का बजट है पचपन करोड़ रुपए, यानी कि यह फिल्म तेईस करोड़ के प्रॉफिट में ऑलरेडी आ चुकी है। पर दोस्तों अगर हम बात करें कि राम पोथिनेनी के साथ बनाई गई फिल्म the warrior ने अभी तक कितने करोड़ रुपए कमा लिए, तो आपको बता दें कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली नौ करोड़ साठ लाख रुपए की, जिसका ग्रॉस कलेक्शन दस करोड़ रुपए होता है। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने दूसरे दिन कमाए पांच करोड़ रुपए और दोस्तों फिल्म अपने तीसरे दिन का प्रिडिक्शन बता रही है, यानी कि शनिवार का छह करोड़ पांच लाख रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का तीन दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 21 करोड़ 10 लाख रुपए हो चुका है। फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 25 करोड़ रुपए हो चुका है। और दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज से कमा लिए हैं 9 करोड़ रुपए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 34 करोड़ रुपए हो चुका है। तो दोस्तों फिल्म ने अपने 3 दिनों में ही 34 करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया, यानी कि फिल्म को हिट होने के लिए केवल 20 करोड़ का आंकड़ा और पार करना होगा। और दोस्तों ये फिल्म हम सभी के बीच में एक काफी बड़ी ब्लॉकबस्टर बन जाएगी। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें हमारी आखिरी मूवी की, तो दोस्तों हमारी आखिरी मूवी है जुदा होके भी। यह मूवी हम सभी के बीच में super natural horror love story movie है, जिसके अंदर आपको काफी सारी ऐसी चीजें बताई जाएगी जिसको देखने के बाद में आपका दिमाग खराब होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि मूवी जुदा होके भी, जिसके अंदर आपको अक्षय ओबरॉय, आनंद रीता रॉय जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट करा है विक्रम भट्ट ने और मूवी को प्रोड्यूस करा है डॉक्टर राज किशोर ने। अगर हम बड़े फिल्म के स्क्रीन की तरफ, तो फिल्म को इंडिया के अंदर 500 स्क्रीन पर रिलीज कराया गया है और फिल्म को ओवरसीज में मिली है लगभग 100 स्क्रीनें, यानी कि ये फिल्म वर्ल्ड वाइडली 600 स्क्रीन पर रिलीज करी गई है। वहीं पे दोस्तों फिल्म का बजट है 8 करोड़ रुपए, पोस्ट प्रोडक्शन कास्ट का खर्चा बैठा 2 करोड़ रुपए और फिल्म वर्ल्ड वाइडली 10 करोड़ रुपए में कंप्लीट हो चुकी थी। अगर हम बढ़े तो मूवी के अंदर ऐसा क्या है, तो आपको बता दें कि इस मूवी के अंदर आपको अक्षय ओबरॉय एक ऐसे हस्बैंड के रूप में नजर आएंगे जिसकी आवाज को पहले ऑडियंस पसंद करती थी, पर दोस्तों बाद में उनकी आवाज को पसंद नहीं करती और उनके घर के अंदर पैसों की तंगी आ जाती है। यही कारण होता है कि उनकी वाइफ उनको छोड़ के चली जाती है और वो चली जाती है एक ऐसे व्यक्ति के पास जो कि जादू टोना करता है। और इसी चीज़ के चलते इस फिल्म के अंदर आपको काफ़ी सारे न्यूड सीन्स, काफ़ी ज़्यादा सेक्सुअली सीन्स देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आपको हॉरर थ्रिलर मूवी पसंद है तो आप ये मूवी देख सकते हैं, जिसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा मजा आएगा। वैसे दोस्तों मुझको जहाँ तक अंदाजा है कि इसके पहले इमरान हाशमी हम सबके बीच में ऐसा कंटेंट लेके आ चुके हैं। बाकी दोस्तों ये कंटेंट उससे कहीं ज़्यादा अलग है और कहीं ज़्यादा डिफरेंट है। मूवी का म्यूजिक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर हम बात करें फिल्म के कलेक्शन की, तो फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली है 10 लाख रुपए की और दोस्तों फिल्म ने अपने दूसरे दिन का प्रिडिक्शन बताया है लगभग 20 लाख रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म का 3 दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 30 लाख रुपए हो चुका है। तो दोस्तों ऑलरेडी ये फिल्म एक काफी बड़ी फ्लॉप साबित हो चुकी है। अगर दोस्तों आप ये मूवी देख के आ चुके हैं तो आपको मूवी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपको हमारे चैनल पे इन सभी मूवी के पब्लिक रिव्यू मिल जाएंगे, आप जाके चेक कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।